विश्व हिंदू परिशद्वा बजरंग दल ने अंब में 16 वर्शी बच्ची की निर्मम हत्या मामले में आरोपी को फांसी की सजा देने की मांग उठाई है सोंबार को उना मुख्याले पर पत्रकार वारता करते हुए विश्व हिंदू परिशद के अध्यक्ष निर्मल ठागोर ने कहा कि आंब में हुए इस जगहनित हत्या कान की जितनी मिंदा की जाए कम है विशेश समुदाय के युवक ने किशोडी की गला रेत कर हत्या करने के बाद लोगों में भारी रोश है उन्होंने कहा प्रदेश सरकार जल्द फास्ट्रेक कोट का गठन करे डे टुडे हेरिंग का आश्वासन दिया जाए अगर ऐसा नहीं होता है तो विश्व हिंदू परिशद प्रदेश भर में सडकों पर उतर कर रोश प्रदर्शन करेगी ये प्रदर्शन तब तक जारी रहेगा जब तक आरोपी को फासी के फंदे पर लटकाया नहीं चाता आज बिश्व हिंदू परिशद और बजरंग दल इसकी जो ये प्रैस कॉन्फेरेंस रखी है इसमें मुख्य मुद्दा अंब में जो जगन्या पराद हुआ है उसकी निद्दा करने के लिए और आगामी बिश्व हिंदू परिशद इसको परदेश भ्यापी की आंदोलन बनाने की कोशिश करेगी पराची का अपराद क्या था कि उस दरिंदे उस बहशी दरिंदे की जो कि वशेश समुदाय के साथ स्वंदित है उसकी आकांक्षाओं को वो पूरा करने में वो संघर्ष करने लग पड़ी और उसको दुतकार दिया उसके लिए और उसने उसको हलाल करके तरफा तरफा के जिस परकार से जगन्या अपराद किया है इसके लिए समूचा हिमाचल शोका कुल है और हर युबा हर हिंदू या अन्या जितने भी हमारे पांत संपरदाय अन्या धर्म किसी भी व्यक्ति का खून खोल उड़ता है इस परकार के जगन्या अपराद को देखते हुए जिस परकार को उसको हलाल करके तरफा तरफा के मारा गया हम सरकार और पर्शाशन से मांग करते हैं बिश्व हिंदू परिशद के फास्ट ट्रैक कोट का तुरंत गठन किया जाए सरकार और पर्शाशन दोनों से ही ये सट्रोंग अपील है बिश्व हिंदू परिशद के इस बात को नजर अंदाज करने की जिस परकार से सरकार और पर्शाशन कोशिश कर रहा है हिंदू समाज ने या बाकी सारा समाज जो उठा है उन्होंने पिशले दिनों जिस परकार से हर गली चुरहे में आवाज बुलंद की है बिश्व हिंदू परिशद उसकी आवाज को बुलंद करने के लिए तीवर गती देने के लिए तैयार है अगर फास्ट ट्रैक कोट का गठन नहीं होता है नंबर एक नंबर दो डे टू डे हीरिंग ये भी हमें साथ अशवाशन चाहिए अगर ये नहीं होता है तो बिश्व हिंदू परिशद आगामी एक हवते के अंदर-अंदर पूरे परदेश में सडकों पर उतराएगी और पूरे परदेश में अंदोलन होगा जब तक हमारी ये मांग पूरी नहीं होती और जब तक उसको फांसी के फंदेद पर नहीं लटकाया जाता दन्याबाद दिवेही माचल टीवी के लिए उना से मुनिंदर अरुडा के साथ सुधीर चौधरी की रिपोर्ट प्रक्रिति की गोध में बसे जिला उना के प्रतिष्ठित शिक्षन संस्थान टीडियम कॉलेज ओफ फॉर्मेसी गोंपुर बनिहरा अपर में बी फॉर्मेसी एवम डिप्लोमा इन फॉर्मेसी के लिए दाखिला प्रक्रिया शिरू हो गई है कॉलेज चेयर परसन चंचला देवी ने बताया कि मानेता प्राप्त स्कूल शिक्षा बोर्ड से प्लस्ट्रो मेडिकल अध्वा नॉन मेडिकल में पास विद्याथियों हे तू बी फॉर्मेसी में डिग्री एवम डिप्लोमा के लिए 60-60 seats का प्रामधान है जिसके लिए समानिय श्रेनी के विद्यार्थियों के 10 प्लस्टो में 45 प्रतिशत अंक और स्टी स्टी विद्यार्थियों के लिए 40 प्रतिशत अंक अनिवार्य है उन्होंने बताए कि 2009 में इस्थापित DDM कॉलेज आफ फॉर्मेसी के माश्रपदेश तक्नी की विश्व विद्याले एवम PCI से अप्लोप्ट है इसमें आत्या धुनिक Central Instrument Room, Labs, Machine Room, Library, Classrooms, Playground के अलावा अनुभावी एवम प्रशिक्षित स्टाफ उपलब्द है यही वज़ा है कि DDM में पढ़ाई करने के बाद विद्यार्थियों की सरकारी क्षेत्र के अलावा निजी क्षेत्र की फार्मर कंपनियों एवम अस्पतालों में प्लेस्मेंट की रहा आसान हो रही है जबकि PG डिक्री के बाद नामी शिक्षन सलस्थानों में अपनी सेवा करें